नमस्कार, आप देख रहे हैं The India Top, मैं हूं Aadesh Puri. पिछले कुछ दिनों में jammu kashmir में गैर कश्मीरियों, हिंदुओं की हत्या ने पूरे देश में kashmir के सिचुएशन को लेकर एक प्रश्न चिन्ह खड़ा कर दिया। आ, बिहार के द्वारा इसकी कड़ी प्रतिक्रिया की गई और वहां पर सुरक्षा व्यवस्था को लेकर सरकार से प्रश्न पूछे गए, उपराज्यपाल से वहां से प्रश्न पूछे गए और यही कारण था कि प्रधानमंत्री और गृह मंत्री ने इस मामले को काफ़ी सीरियसली लिया और इसका असर भी दिखाई दिया। आपको बता दें कि जिन लोगों ने, जिन आतंकियों ने बिहार और उत्तर प्रदेश के श्रमिकों की, मजदूरों की, प्रवासियों की हत्या की थी, उनका बदला लिया जा चुका है। आपको हम बताते चलें कि हमारा बदला पूरा हुआ। बुधवार को सुरक्षा बलों ने आतंकियों के खिलाफ बड़ी सफलता हासिल करते हुए दो अलग-अलग मुठभेड़ों में बिहार और उत्तर प्रदेश के श्रमिकों के हत्यारों, दो जिला कमांडरों समेत चार आतंकियों को मार गिराया। यह सभी आतंकी लश्कर तैयबा के सहयोगी संगठन the the resistant front से जुड़े हुए हैं। इन आतंकियों ने रविवार को बिहार के दो युवक की हत्या कर दी थी। शोपियां में मुठभेड़ के दौरान सेना का एक जवान कर्णवीर सिंह राजपूत शहीद हो गए, जबकि दो अन्य जख्मी हैं। मौके से हथियार भी बरामद किए गए। दक्षिण kashmir के शोपियां जिले में बुधवार को सुरक्षा बलों ने दो आतंकवादियों को मुठभेड़ में मार गिराया। इस इन आतंकियों में एक आदिल वानी था। दहशतगर्द वानी टीआरएफ का शोपियां का जिला कमांडर था। jammu kashmir पुलिस के आईजी विजय कुमार ने बताया कि बुधवार को सुरक्षा बलों को शोपियां जिले के द्रगड़ इलाके में सेब के एक बागान में आतंकवादियों की मौजूदगी की सूचना मिली। इसके बाद जवाबी कार्रवाई में दो आतंकी मारे गए। वहीं किश्तवाड़ जिले में संयुक्त नाकाबंदी के दौरान सुरक्षा बलों ने लश्कर तैयबा के एक आतंकी को पकड़ा। उसके पास से एक हैंड ग्रेनेड भी बरामद हुआ। आपको बताते चले कि गैर कश्मीरियों की हत्या के मामले में NIA के छापे घाटी में पड़ रहे हैं। आतंकी साजिश रचने और गैर मुस्लिम की हत्या के मद्देनज़र राष्ट्रीय जांच एजेंसी ने jammu kashmir के ग्यारह जगहों पर छापे मारे हैं। यह मामला जैश ए मोहम्मद, लश्कर तैयबा, हिजबुल मुजाहिदीन, अल बद्र और उनसे जुड़ी TRF, people anti fascist front जैसे आतंकी संगठनों के हमले की साजिश कर है। इस कार्रवाई में आतंकियों के मददगार चार अंडरग्राउंड वर्कर्स को गिरफ्तार किया गया। कुलगाम में सुहैल अहमद ठोक को गिरफ्तार किया गया। कामरान अशरफ रेशी, यद रयद बशीर, हनान गुलजार डार को श्रीनगर से गिरफ्तार किया गया। इनकी तलाशी में इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों के साथ ही दस्तावेज और पोस्टर भी मिले। तो आपको बताएं कि लगातार जो है पूरे घटना की समीक्षा की जा रही थी और कहां से चूक हो रही है, कहां से ये जो संगठन है ये ऑर्गेनाइज हो रहा है, कौन है इसके लोग। आपको बता दें कि ड्रोन के द्वारा जो सूचनाएं मिल रही हैं कि ड्रोन के द्वारा पिस्टल, पैसे ये जो है वो भेजे जाते हैं पाकिस्तान की तरफ से। काफ़ी छोटे ड्रोन होते हैं ये, और इसे यहाँ पर उनके जो समर्थक हैं, उनके आतंकी हैं, वो रिसीव करते हैं। और उनका प्रयास ये है कि जितने भी गैर मुस्लिम हैं, गैर कश्मीरी हैं, उनको kashmir में न रहने दिया जाए, आजीविका न चलाने दिया जाए। क्योंकि आपको बताएं कि 5 अगस्त 2019 को 370 धारा को ख़त्म कर दिया गया, पैंतीस ए को ख़त्म कर दिया गया और इसके बाद से kashmir को केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया और kashmir देश के अन्य राज्यों की तरह एक नॉर्मल स्टेट बन गया। और ऐसे में ये संभावना है और ऐसा हो भी रहा है कि बहुत सारे लोग जो kashmir में जाकर हैं, अब ज़मीन खरीद रहे हैं, आजीविका चला रहे हैं और kashmir को देश के अन्य राज्यों की तरह देख रहे हैं। लेकिन जो चरमपंथी हैं, आतंकी हैं, जो पाकिस्तान परस्त हैं, वो डर का माहौल पैदा करना चाहते हैं। जो भी दूसरे राज्य के लोग हैं, गैर मुस्लिम हैं, उनको ये दिखाना चाहते हैं कि kashmir में आप आओगे तो आपके लिए kashmir सुरक्षित नहीं है। और इसी का परिणाम हुआ बिहार और उत्तर प्रदेश के लोगों पर, प्रवासियों पर हमले किए गए। क्योंकि ज़्यादातर देखा जाता है तो दूसरे राज्यों में बिहार यूपी के लोग जो हैं बहुत ज़्यादा जाते हैं, kashmir में बहुत ज़्यादा हैं। तो एक उनके द्वारा मैसेज देने की कोशिश किया गया जो कि सरासर गलत था, अमानवीय है, गैर कानूनी है, गैर संवैधानिक है और इसका रिटेलिएट भारतीय सुरक्षा एजेंसियों के द्वारा किया गया और जो भी संलिप्त थे इस हत्या में उन्हें मार गिराया गया है। एक हमारे जवान भी शहीद हुए हैं, दो जवान जख्मी हुए हैं। लेकिन इन सब के बावजूद आपको बताएं कि बदला पूरा हुआ है और सेना ने ये साफ कर दिया है कि kashmir भारत का है, भारत के अन्य राज्यों की तरह है और देश के कोई भी व्यक्ति वहां जाकर अपनी आजीविका चला सकते हैं, बस सकते हैं, संपत्ति बना सकते हैं, अपना रोजगार बिजनेस शुरू कर सकते हैं। और जो भी उन्हें डराने की, धमकाने की या जान से मारने की कोशिश करेंगे उनके साथ भी यही किया जाएगा जैसे इन आतंकियों के साथ किया गया। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए लाइक शेयर करें, हमारे चैनल The India Top को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।